Hello guys, nice to meet you again. In this video lecture, we will be debate about another tissue which name is Adpose Tissue. उसका नाम क्या है बेटा? Adipose Tissue. तो हम लोग जैसा कि आपको पता होगा प्रीवियस वीडियो लेक्चर्स में हमने बात किया था कनेक्टिव टिश्यू को लेकर। कनेक्टिव टिश्यू में आ, हमने डिबेट किया और समझाने की भी कोशिश किया था कि कनेक्टिव टिश्यू में बेटा क्या है कि जो कनेक्टिव टिश्यू है वो ब्लड और लिम्फ से मिलके बना है, ठीक है। Plasma, corpuscles, plasma, leucocyte, erythrocyte, leucocyte, blood platelets, granular, agranular, monocyte, lymphocyte, neutrophil, basophil, eosinophil, इतने हमें डिबेट करने हैं। इस चैप्टर्स में हमने बात किया था एपिथेलियल टिश्यू से स्टार्ट किया था एनिमल टिश्यू। देखो एनिमल टिश्यू जो हम बात करते हैं वो चार, फिर से रिवाइज कर लेते हैं, फिर ये चैप्टर स्टार्ट करते हैं, राइट। तो हमने एनिमल टिश्यू में चार टिश्यू बताया। पहला बताया बेटा epithelial tissue, connective tissue, muscular tissue और नर्वस टिश्यू, नर्व्स टिश्यू, ठीक है। जो एपिथेलियल टिश्यू है इसमें मैंने स्क्वैमस, क्यूबॉइडल, ठीक है, स्क्वैमस, क्यूबॉइडल और क्या बात किया था, कॉलुमनर की बात किया था, सिलिएटेड की बात किया था, स्ट्रेटिफाइड की बात किया था। जो स्क्वैमस, थोड़ा थोड़ा बता देते हैं, स्क्वैमस एपिथेलियल के जो सेल्स होते हैं वो फ्लैट होते हैं, थिन प्लेट होते हैं, मतलब लेयर जो होगी एक भी हो सकती है और एक से ज्यादा भी हो सकती है, ठीक है। लोकेशन हमने बताया था कि कहाँ ये पाए जाएंगे, ब्लड वेसल्स में, लिम्फ वेसल्स में, एल्वोलाई के, लंग्स में, स्टमक में, इंटेस्टाइन में वगैरह। क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू क्यूबॉइडल सेल पाए जाते हैं मोर देन, ठीक है, इसमें जो सेल्स होते हैं वो क्यूबॉइडल होते हैं, more than less square shape के होंगे। न्यूक्लियस जो होगी वो सेंटर में होगी सेल के, और लोकेशन जो होगा ये क्या होगा, ट्यूब्यूल्स में पाए जाएंगे, ब्रोंची में पाए जाएंगे, bronchi of lung, sweat gland में पाए जाएंगे वगैरह, ठीक है। फिर मैंने कॉलुमनर, थ्री तीसरे टाइप का है कॉलुमनर एपिथेलियल टिश्यू, जिसमें जो सेल्स हो गए वो पिलर लाइक होंगे, ठीक है, पिलर लाइक सेल्स होंगे, lying side by side. Nucleus जो होगा बेसल पार्ट पे होगा, मतलब नीचे होगा। ये जो टिश्यू है, जो कॉलुमनर एपिथेलियल टिश्यू है, ये कहाँ पाया जाता है, तो हमारे स्टमक में, इंटेस्टाइन में और गाल ब्लैडर में पाए जाते हैं, ठीक है। फिर हम बात कर लेते हैं सिलिएटेड एपिथेलियल टिश्यू का। जो सिलिएटेड एपिथेलियल टिश्यू है ये मॉडिफाई है कॉलुमनर और क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू का, ठीक है, क्योंकि इसमें सीलिया आ जाता है, बस सीलिया आने की वजह से सरफेस एरिया बढ़ जाती है, जो एब्जॉर्प्शन और सिक्रीशन में हेल्प करते हैं। तो ये यूरिनरी ट्यूब्यूल्स और ओविडक्ट और ब्रोंचियोल्स में पाए जाते हैं, ठीक है। Stratified epithelial tissue arrange in the layer, ठीक है, इसमें लेयर्स बनाते हैं, मतलब मोर देन वन लेयर, जैसे कि स्किन और कॉर्निया ऑफ the eyes. तो ये हमारा एपिथेलियल टिश्यू हमने पढ़ाया था। फिर कनेक्टिव टिश्यू की मैंने बात किया, जो अभी चल रहा है आपका। कनेक्टिव टिश्यू में मैंने बताया बेटा areolar tissue, fibrous tissue, adipose tissue, cartilage, bone, fluid, connective tissue, इतने टिश्यू हमें पढ़ने हैं, ठीक है। किसमें?
कनेक्टिव टिश्यू। और इससे पहले जस्ट मैंने बात कर चुका हूँ मस्कुलर टिश्यू का। मस्कुलर टिश्यू में मैंने आपको सेचुरेटेड, अनसेचुरेटेड, कार्डिक मसल, ठीक है, तीन बताया था, मतलब वॉलेंट्री मसल, इनवॉलेंट्री मसल और कार्डिक मसल के बारे में बताया था। सेचुरेटेड मतलब क्यों सेचुरेटेड बोलते हैं, बहुत सारे नाम्स क्यों दिए जाते हैं, उनके टर्म्स भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था वीडियो लेक्चर में, ठीक है। जो आपको अगर किसी का छूट गया है तो वीडियो लेक्चर्स में जाके विजिट कर सकता है और देख सकता है, समझ सकता है ये सारे कंसेप्ट को। तो skeletal muscle attach to the bone of and movement under the multi nucleated, जो वॉलेंट्री मसल्स हैं ये हमारे will power के अकॉर्डिंग काम करते हैं। इसमें डार्क और लाइट बैंड पाए जाते हैं, ठीक है। और ये uh, इनमें जो साइटोप्लाज्म होगा उसको सार्कोलेमा बोला जाएगा, ठीक है। और जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होगा उसको सार्को क्या बोलते हैं उसको, सार्को एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोल देते हैं, ठीक है। लोकेशन हमारे बॉडी में कहाँ मिलेगा, तो टंग में मिलेगा, बॉडी वॉल पे मिलेगा, लिम्स में मिलेगा, फैरिंक्स में मिलेगा, ठीक है। यही अगर अन, जो इनवॉलेंट्री मसल्स हैं वो उनका लोकेशन एलिमेंट्री कैनाल हो गया, यूरिनरी ब्लैडर हो गया, ब्लड वेसल्स हो गया, डक्ट ऑफ ग्लैंड्स हो गए, ठीक है। ये स्मूथ मसल्स होते हैं, मूवमेंट में हेल्प करते हैं, ठीक है, फूड पार्टिकल्स को पास करते हैं। फिर कार्डिक मसल सिर्फ हार्ट में मिलेगा, वॉल ऑफ the heart में मिलेगा, जो वॉलेंट्री और इनवॉलेंट्री का मिक्सर होता है और अपना भी कैरेक्टर शो करता है, इसलिए इसमें कौन सी मूवमेंट राइथमिक कंट्रैक्शन होता है, ठीक है, लोकेशन हार्ट ओनली। और muscle fibre do not do मतलब ये नया सेल्स नहीं बनते हैं और ना ही क्रिएट करते हैं। तो चलिए हम कनेक्टिव टिश्यू फिर से बात कर लेते हैं। कनेक्टिव टिश्यू में हमने आपको रोलर और फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू मैंने पढ़ा दिया, टेंडन बताया था, लिगामेंट बताया था, जो बोन टू मसल को कनेक्ट करता है या मसल टू बोन कनेक्ट करने वाला लिगामेंट हो गया। और टेंडन क्या करता है बेटा, tendon muscle to bone connect करता है और ligament muscle bone to bone को कनेक्ट करता है, ये था। और डिफ्रेंशिएट भी मैंने बताया था। येलो फाइबर्स और किसमें स्कैटर्ड फॉर्म में होंगे और कौन से अरेंज फॉर्म में होंगे, तो जो टेंडन होते हैं वो रो में होते हैं और जो लिगामेंट होते हैं वो स्कैटर्ड फॉर्म में होते हैं, ठीक है। आज हमें बात करना है Adpose Tissue के बारे में, तो चलिए डिबेट करते हैं Adpose Tissue के बारे में, ठीक है। What you do you have idea about adipose tissue, कुछ आइडिया है आपके पास या नहीं? ओके ठीक है। Adpose Tissue के बारे में हमें अगर uh, मोटा मोटी बताना हो तो हम ये बोल सकते हैं बेटा कि in this tissue cell kind of fibre and white yellow, दो फाइबर्स पाए जाते हैं, व्हाइट और येलो फाइबर्स, ठीक है। Cell are modify and store food, जो इसके सेल, जो Adpose Tissue के जो सेल्स हैं बेटा वो मॉडिफाई होते हैं और क्या बनाते हैं, जो इस फैट को स्टोर करते हैं, राइट।
Each cell consist of large contractile vacuole, तभी तो स्टोर कर पाएगा, क्योंकि जो इसके अंदर क्या होगा, लार्ज कंट्रक्टाइल वैक्यूल्स होंगे। तो एनिमल सेल, कौन से एनिमल सेल में लार्ज कंट्रक्टाइल वैक्यूल्स मिलेंगे, ये इंपॉर्टेंट है, याद करिएगा। एनिमल सेल में जैसे हम बताते थे कि वैक्यूल्स में भी प्रेजेंट में भी एब्सेंट, और होंगे तो स्मॉल साइज में होंगे, लेकिन Adpose Tissue हमारे बॉडी का एक ऐसा टिश्यू है जिसमें जो सेल्स होते हैं बेटा उसमें लार्ज कंट्रक्टाइल वैक्यूल्स अवेलेबल होता है, जो filled with the fat surrounded by the small amount of cytoplasm containing nucleus toward the periphery, right. Occur below the skin, ये कहाँ मिलता है, स्किन के नीचे मिलता है, internal organ, yellow bone marrow के, और ये येलो बोन मैरो में। फंक्शन क्या है Adpose Tissue क्या, एडिपोज कनेक्टिव टिश्यू का क्या काम है, तो ये फीलिंग का काम करता है, भरता है, उस गैप को भरता है, स्टोर फैट करके कीप the body warm, जिससे बॉडी क्या होती है, गर्म रहती है, इंसुलेटर का काम करता है। इतना तो समझ ही रहे हो, ठीक है। तो चलिए इसमें आ, जो मैंने आपको पीडीएफ शो किया है इसको एक्सप्लेन कर देते हैं। तो इसमें देखो बेटा क्या लिखा है, it is it is fat strong tissue and form by the suggestion of fat cell. इसको बोलते हैं, इस सेल का क्या नाम दिया गया है, जो फैट सेल है, एडि, एडिपोसाइट्स। याद रखना एडिपोज सेल में कौन से, Adpose Tissue में कौन से सेल मिलते हैं जो फैट को स्टोर करते हैं, तो एडिपो नाम दिया गया है एडिपोसाइट सेल जो फैट को स्टोर करते हैं, क्योंकि they have intra large intra cell sorry large contractile vacuole, okay, droplet almost. तो nucleus, okay, adipose tissue outward similar areolar tissue and having jelly like matrix, the matrix contain few fibroblast, ठीक है, macrophage, collagen fibre and elastic fibre. तो लोकेशन क्या होगा Adpose Tissue कहाँ पाया जाएगा हमारे बॉडी में बेटा, तो ये आईज में पाया जाएगा, किडनी में होगा, ब्लड वेसल्स में होगा, हार्ट में होगा, inside the yellow bones marrow में भी अवेलेबल होगा, ठीक है। तो फंक्शन क्या है, what is the function of adipose tissue, क्या काम करते हैं, इनका क्या फंक्शन क्या होता है, तो देखिए it store tissue, uh, it is storage tissue, it is known as storage tissue because it collect the fat, keep to body warm, ठीक है, एंड शॉक प्रूफ होते हैं, ठीक है, जो इंपैक्ट ऑर्गन से, and keep the visceral organic in position, ठीक है, इतना तो ध्यान रखना। इंसुलेटिंग लेयर का काम करता है, जैसे जब ये जो गैपिंग होती है उस एयर को भर देता है, उस गैपिंग को भर देता है फैट से, जिससे ये इंसुलेटर का हीट को कंट्रोल करता है, ठीक है। तो animal living in cold area having thick सब, ये जो animal thick area cold area में सर्वाइव करते हैं उनमें ये लेयर Adpose Tissue की ज्यादा हो जाती है, थिक हो जाती है, मोटी हो जाती है, ठीक है, provide shape and to animal. तो do you know में आप देख सकते हो हम्प ऑफ कैमल, जो कैमल होते हैं उनके पीठ पे ऐसे हम्प बना होता है, ठीक है, तो ये फैट को स्टोर करता है, और जब फूड की रिक्वायरमेंट पड़ती है तो इसी हमसे वो फूड मान लो नहीं मिलता है तो उसको हम उसे लॉन्गर टाइम तक एनर्जी और वाटर सर्वाइव करता है, प्रोवाइड करता रहता है। और insulating fat body present in well is called blad blubber, ठीक है, बल्बर बल्बर।
It provide buoyancy and well in water and prevent the loss of body heat, जो बॉडी हीट को बचा ले। फिर आपका नेक्स्ट टॉपिक आता है बेटा स्केलेटन टिश्यू। क्या आता है? Supporting tissue. Skeleton tissue को हम अनदर नेम देते हैं सपोर्टिव टिश्यू। यहाँ लिखा है सपोर्टिव कनेक्टिव टिश्यू बोलो या स्केलेटन टिश्यू बोलो, राइट। तो इसमें मैट्रिक्स क्या होती है? रेजिड हो जाती है, हार्ड हो जाती है, जिससे ये क्या हो जाता है? हार्ड होता है। और कार्टिलेज नॉन पोरस टिश्यू होते हैं, ठीक है। तो सेल जो कार्टिलेज होते हैं वो कंड्रोब्लास्ट के होते हैं, कार्टिलेज के जो सेल होंगे वो कंड्रोब्लास्ट होंगे, ठीक है। अब वहीं हम अगर बात करें बोन के सेल को तो ऑस्टियोब्लास्ट कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? ऑस्टियोसाइट्स बोलते हैं, ऑस्टियोसाइट्स। तो इनके बारे में हमें समझना है, ठीक है। कुछ डायग्राम भी शो कर देंगे आपको समझने के लिए, जैसे कि ये जो सेल कार्टिलेज, यहाँ पे ये जो डायग्राम दिखाया जा रहा है बेटा ये कार्टिलेज है, इसमें जो सेल्स हैं इन सेल्स का नाम दिया गया है, क्या नाम देते हैं इनको? Chondroblast, C H O N D R O, chondroblast कहते हैं। इनमें नॉन लिविंग मैट्रिक्स होता है जो सर्वाइव नहीं करता, और लुकनी, लकनी बोलते हैं इसको, ल्यूकेन, ठीक है। तो जो फ्लूइड फील्ड स्पेस, जो फ्लूइड, फ्लूइड भरता है और दो लेयर के बीच में जो गैपिंग है, जो स्पेस है, उसी को लैकनी बोलते हैं, ठीक है। On cartilage usually cover with the tough fibrous membrane is known as pericardium. जो ये जो कवरिंग हुई है उन कवरिंग को बेटा बोलते हैं पेरिकार्डियम या पेरिकार्डियम, ठीक है, याद रखना। तो let's do debate about, देखिए यहाँ पे पीडीएफ के अकॉर्डिंग मैंने क्या बताने की कोशिश किया, skeleton support the vertebrate body. Vertebrate में स्केलेटन ज्यादा अच्छे से डेवलप होता है। जो वर्टिब्रेट बॉडी होते हैं जिनमें स्पाइन, स्पाइनल कॉर्ड अवेलेबल होता है उन्हें वर्टिब्रेट बोलते हैं। तो इनमें बोन्स, स्केलेटन सिस्टम अच्छे से डेवलप होता है, which help the locomotion and provide the protection to various important essential organ like a kidney, ठीक है, heart, lungs, so on. And skeleton tissue matrix rigid, ये बहुत ही हार्ड होता है बेटा, इसलिए बोन्स क्या होते हैं, हार्ड होते हैं, ठीक है। और जो फिर स्पेस भरा होता है वो लुकनी से इस, उस स्पेस को क्या बोलते हैं, उसमें फ्लूइड भरा होता है उसे लकनी बोलते हैं। एंड स्केलेटन टिश्यू को दो टाइप में डिवाइड किया गया, कार्टिलेज एंड बोन के फॉर्म में। तो कार्टिलेज स्टार्ट करते हैं। कार्टिलेज जो है हार्ड के साथ साथ फ्लेक्सिबल और क्या है, लूज होता है, फ्लेक्सिबल होता है, ठीक है। मैट्रिक्स इन इसमें जो, जो मैट्रिक्स होगा उसमें बेटा प्रोटीन और कॉन्ड्रियंस मिलेंगे जो solid, flexible, transport, jelly like substance पाए जाते हैं, जिसमें 60 से 80% वाटर होता है। तो जो मैट्रिक्स है इनमें बेटा वो 60 से 80% वाटर होगा। There are three type of, मतलब होगा ग्लाइकोज, अमीनो ग्लाइकोज, ठीक है। तो जो ये सब्सटेंस होते हैं मैट्रिक्स, तो matrix of cartilage is सेक्रेटेड सेल्स जो कार्टिलेज मैट्रिक्स जो सॉरी जो मैट्रिक्स है कार्टिलेज का वो सिक्रीट होता है कौन से सेल से? तो कॉन्ड्रियोब्लास्ट सेल से सिक्रीट होता है, जिसके वजह से मैट्रिक्स कॉन्ड्रियोसाइट्स, ठीक है, this located in lack, और उनके बीच में जो गैपिंग होती है उसमें फ्लूइड भर जाता है जिसे लुकनी लाइकुनी बोलते हैं, लाइक क्या बोलते हैं उसको, लाइकुन, ठीक है। तो टू, आ, दो या दो से ज्यादा कंड्रोसाइट्स प्रेजेंट हो तो उसको लैकुना बोलते हैं, ठीक है। दो या दो से ज्यादा सेल कंड्रोसाइट्स अगर अवेलेबल है तो उन्हें लैकुना बोला जाता है। The surface of cartilage cover by the, जो सरफेस कार्टिलेज कवर होता है उसे पेरिकार्डियम बोलेंगे, ठीक है। What is this? The layer of the cell of cartilage, मतलब जो बाउंडेड कवरिंग लेयर है that is known as pericardium, जो ग्रोथ ऑफ कार्टिलेज के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। Blood vessel and nerves are absent in matrix cartilage. Cartilage में जैसे यहाँ पे कार्टिलेज है तो वहां पे ब्लड वेसल्स और नर्व्स दोनों नहीं होंगे, इसलिए कान की जब छिदाई होती है तो उसमें पेन नहीं होता है, जो गर्ल्स में करते हैं। लोकेशन की बात करें तो ये कहाँ पाए जाते हैं हमारे बॉडी में बेटा, तो ईयर पिन्ना, ठीक है, टिप ऑफ the nose, जित वर्टिब्रल कॉलम जो 33 वर्टिब्रल कॉलम है, हर एक बोन के बीच में कार्टिलेज पाया जाता है, ठीक है, वहां पे ज्वाइनिंग, तो जहां बोन ज्वाइनिंग होती है वहां भी कार्टिलेज होगा एंड सो ऑन, ठीक है, बहुत सारे हैं। तो यही अगर हम बात कर लें what is the function of cartilage, cartilage का क्या फंक्शन होता है, what you know about cartilage, तो कार्टिलेज का यही ये प्रोवाइड है कि flexibility and support to the various part of the body and vertebral, uh, vertebral disc cartilage function the, uh, against stress से बचाता है, ठीक है, एंड बियर एंड टीयर से बचा देता है, ठीक है, बहुत सारा ये हेल्प कर देता है। वहीं अगर बोन देखा जाए बेटा तो बोन जो है ये भी सेल से बने होते हैं, लेकिन इसके मैट्रिक्स डेड होते हैं, ठीक है, और इनके सेल को क्या बोलते हैं, ऑस्टियोसाइट्स बोला जाता है। What I am से, इस cell name is a osteocytes. इसके सेल्स को क्या बोल रहे हैं बेटा, ऑस्टियोसाइट्स, राइट, याद रखना, it is known as osteocytes. तो bone is solid, rigid and strong connective tissue. Bone क्या है, सॉलिड है, रिजिड है एंड स्ट्रॉन्ग कनेक्टिव टिश्यू है, in which living cells, cell living है, ठीक है, एंड एम्बेडेड, बट उसमें जो मैट्रिक्स मिलेगा वो डेड होगा। Classify ocean. Bone is hard and form the main endoskeleton of the vertebrate body. तो bone consist of solid matrix fluid, ठीक है, lacunae and having osteocyte are bone cell. Bone cell को ही बोलते हैं ऑस्टियोसाइट्स, याद रखना, ठीक है। कार्टिलेज, तो blood vessels and nerve cell into pass in them, इसमें ब्लड वेसल्स और नर्व्स दोनों बोन से अटैच होते हैं। तो the large number of bone found in our body join together endoskeleton animal body, ठीक है। जितने भी बोन्स हैं तो सबसे लार्जेस्ट बोन का नाम बताइए हमारे बॉडी का, फीमर है, थाई बोन्स के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और स्मॉलेस्ट बोन ईयर में पाया जाता है, और एक कान में तीन हड्डी होती हैं, दोनों कान मिला के छह हड्डियां हो गई, ठीक है। और पूरे फेस में, पूरे हेड में देखा जाए 29 बोन, तो there are 206 bones हमारे ह्यूमन बॉडीज में मिलते हैं, जिसमें से लिम्स मतलब दोनों हैंड और दोनों पैरों में मिला दिया जाए बेटा तो 120 120 मतलब ईच 160 प्लस 60 प्लस 60 प्लस 60 मतलब one hand, right hand, left hand, right leg, left leg, total मिला करके देखो 240 बोन्स अवेलेबल हो जाए, सॉरी 30 30 आएगा, 30 बोन एंड 30 बोन, तीन तीन छह तीन पाँच बारह, 120 बोन्स टोटल बोन्स अवेलेबल हैं हमारे बॉडीज में, ठीक है, सिर्फ लिम्स में, और 29 बोन्स हेड में, 33 बोन वर्टिब्रल कॉलम में, 24 बोन रिब केज में, ठीक है, ऐसे और पेल्विक गर्डल, तो ये सारे मिलाकर के 206 बोन्स बनाते हैं, ठीक है। बोन्स का क्या काम है? सपोर्ट करना, फ्रेमवर्क बॉडी प्रोवाइड करना, शेप प्रोवाइड करना, ठीक है, protect the vital organ like lungs, heart, brain etcetera. Bone various type of joints, ठीक है, मूवमेंट और लोकोमोशन में भी हेल्प करते हैं, और ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन भी में हेल्प करते हैं, क्योंकि ये ब्लड सेल्स जो होते हैं वो कहाँ बनते हैं? बोन मैरो में बनते हैं। Bone provide surface attachment of many muscles, ठीक है, और जो बोन के स्टोर के बोन क्या स्टोर करता है बेटा? तो कैल्शियम स्टोर करता है। तो आइए जानते हैं what is the difference between cartilage and bone. Bone और कार्टिलेज में क्या डिफरेंशिएट होते हैं? तो अगर नॉर्मल डिफरेंशिएट देखें तो कार्टिलेज जो होते हैं वो सॉफ्ट एंड फ्लेक्सिबल होते हैं, वहीं अगर हम बात करें बोन को तो बोन हार्ड एंड इनफ्लेक्सिबल होता है, ठीक है। कार्टिलेज की बात करें तो ये नॉन पोरस है, इसमें कोई पोर्स नहीं पाए जाते हैं कार्टिलेज में, लेकिन बोन में पोरस पाए जाते हैं, होल्स होते हैं, ठीक है। और कार्टिलेज में ब्लड वेसल की सप्लाई नहीं होती है, इसलिए blood vessels are absent in the cartilage, and bone में ब्लड वेसल की सप्लाई होती है, इसलिए इसमें क्या बोलोगे? प्रेजेंट। ब्लड वेसल्स क्या है? बोन में प्रेजेंट है। Matrix is made up of protein, किसमें? कार्टिलेज की जो मैट्रिक्स होगी बेटा वो प्रोटीन की बनी होती है, और जो मैट्रिक्स बोन की होगी वो किसकी बनी होगी? कैल्शियम मैग्नीशियम की बनी होगी, कैल्शियम फॉस्फेट जो बोला जाएगा, मेनली कैल्शियम फॉस्फेट की बनी होगी। बोन मैरो एब्सेंट होता है किसमें? कार्टिलेज में। कार्टिलेज में बोन मैरो नहीं पाया जाता है, इसलिए ब्लड सेल का फॉर्मेशन नहीं होता है। बोन में बोन मैरो अवेलेबल होते हैं, इसलिए ब्लड वेसल्स का फॉर्मेशन होता है। मैट्रिक्स अकर है homogeneous mass and non laminar and ये क्या है? मैट्रिक्स अकर इन लेमिनस। मतलब देख लीजिए क्या हमने यहाँ पे पीडीएफ के अकॉर्डिंग क्या बताया, matrix found in only organic matter, ठीक है। इसमें बस ये समझो ये होमोजीनियस होता है, ये कंट्रिक लेमिला होता है। इसमें बोन मैरो कैविटी एब्सेंट होती है, इसमें बोन मैरो कैविटी प्रेजेंट होती है, ठीक है। लैक्नी विदाउट होगा, इसमें लैक्नी जो होगा वो ब्रांच में होता है। फिर आते हैं cell occur singly and two F four होंगे, इसमें सेल्स अकर सिंगली, इसमें सिंगल सेल्स पाए जाते हैं, ठीक है। तो इतना आप समझो, सबसे इजी ये है। आप बताओ कि जो कार्टिलेज है वो सॉफ्ट एंड फ्लेक्सिबल है, बोन जो है हार्ड एंड इनफ्लेक्सिबल है। जो कार्टिलेज है वो पोरस है और जो बोन है वो पोरस, सॉरी जो कार्टिलेज है वो नॉन पोरस है और जो बोन है वो पोरस होते हैं, ठीक है। ब्लड वेसल्स कार्टिलेज में एब्सेंट होते हैं और बोन में क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। मैट्रिक्स जो होते हैं कार्टिलेज के वो प्रोटीन के बने होते हैं। वही हम बात करें बोन की, तो बोन की जो मैट्रिक्स होती है वो किसकी बनी होती है, कैल्शियम फॉस्फेट, मतलब ये कंपोजिशन होता है कैल्शियम और मैग्नीशियम का। बोन मैरो एब्सेंट होता है और इस कार्टिलेज में बोन मैरो प्रेजेंट होता है बोन में। मैट्रिक्स होमोजीनियस होता है, इसमें लैमेली होता है, ये आपको याद रखना। इसके बाद आता है बेटा फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू। क्या आता है आपका, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू के बारे में हम डिबेट करेंगे। तो जो फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है, it specially type of connective tissue, different connective tissue flow characters. तो जितने भी फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है बेटा, जैसे कि जो मैट्रिक्स लिक्विड फॉर्म में होगा तो फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू का फॉर्मेशन करेगा। Matrix not secreted by the coils, ठीक है। Cell not power to division, जो मैट्रिक्स है वो पावर नहीं होता है, नो पावर टू डिवाइड। ये फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू जो वेस्कुलर टिश्यू के नाम से जाने जाते हैं, इनमें मैट्रिक्स फ्लूइड होते हैं, ठीक है, और fibre. Matrix is not secreted by cell, इसमें कॉइल्स, जो कॉइल से सिक्रेटेड नहीं होता है, they not have power to division. तो कैलकुलेट कैलकुलेट देखा जाए बॉडी का तो आपको ये पता चलेगा responsible for transportation material one place to another place body, it play the very important role in our body. तो ईसीएफ क्या जानते हो, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड। ईसीएफ का फुल नाम याद रखना, extra cellular fluid which present कहाँ पाया जाता है, in outside of the cell animal body के, known as extra cellular fluid के नाम से जाना जाता है। These these are blood and lymph, इन्हें ब्लड और लिम्फ के नाम से भी जानते हैं। सर्कुलेटरी सिस्टम का क्या है, पार्ट है। इंटेस्टाइनल फ्लूइड, इंट्रासेलुलर स्पेस, ठीक है, coelomic fluid and coelom in the coelom. Coelomic fluid कहाँ मिलेगा, सिलोम में मिलेगा, ठीक है। इंटेस्टाइनल फ्लूइड इंट्रासेलुलर स्पेस में मिलेगा। पेरिकार्डियल फ्लूइड हार्ट के वॉल में मिलेगा, ठीक है। प्लूरा फ्लूइड लंग्स के वॉल में, तो जो लंग्स की कवरिंग होती है उसके आ, कौन से कवर से बाउंडेड है बेटा, प्लूरल, प्लूरल मतलब कवरिंग होती है, और उसके दोनों लेयर के बीच में क्या आएगा, फ्लूइड आएगा, जिसे प्लूरल फ्लूइड बोला जाएगा। इसी तरह हार्ट के, हार्ट की जो कवरिंग है, ठीक है, वो भी डबल लेयर से बाउंडेड है, जिसके अंदर फ्लूइड आएगा, जिसे कार्डी पेरिकार्डियल फ्लूइड बोला जाएगा, ठीक है। तो आंसेरी ब्रह्म स्पाइनल फ्लूइड भी पाया जाता है, ठीक है, ब्रेन के अंदर, स्पाइनल कॉर्ड के अंदर, जिसे सी एफ एस बोलते हैं, ठीक है। And acoustic hormone type of the this endocyte in the internal ear. तो टाइप ऑफ वेस्कुलर टिश्यू हम बात करेंगे, मतलब फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू को ही वेस्कुलर टिश्यू बोलते हैं, और इनके टाइप्स को हमें डिबेट करना है। ब्लड, लिम्फ, बार बार याद रखिएगा, ब्लड दो पार्ट में टूटता है, 45% ब्लड होते हैं, लिम्फ, ठीक है, और 55% लिम्फ होते हैं।
ब्लड जो टूटेगा प्लास सॉरी प्लाज्मा और कॉर्पल्स में, ये अलग हो गया, ब्लड और लिम्फ में टूटेगा। ये प्लाज्मा जो हो गया 55 परसेंट हो गया और कॉर्पल्स हो गया 45 परसेंट हो गया। जो प्लाज्मा में येलो कलर का होगा 90 परसेंट वाटर होगा, लेकिन कॉर्पल्स में erythrocyte, RBC, leucocyte, WBC and blood platelets होंगे जो ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करेंगे, ठीक है। और वहीं अगर हम देखा जाए डब्ल्यूबीसी तो ये दो टाइप के होते हैं, ग्रेनुअल के बेस पे ए ग्रेनुलर और ग्रेनुलर। तो ए ग्रेनुलर दो तरह के होते हैं, मोनोसिस्ट, लिम्फोसिस्ट, और ग्रेनुलर जो होते हैं न्यूट्रोफिलो, बेसनोफिलो, एस्नोफिलो। इन सभी के बारे में हमें डिबेट करना है नेक्स्ट वीडियो लेक्चर्स में। अगर कोई टॉपिक नहीं समझ में आई है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख दें, उसे एक्सप्लेन कर देंगे। I hope आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। तो thank you for viewing, bye.